राजधानी रायपुर का पंडरी स्थित पुराना बस स्टैंड पूरी तरह से खंडहर में तब्दील हो चुका है। वहीं नया बस स्टैंड भाठागांव में शिफ्ट होने के बाद भी नगर निगम पुराने बस स्टैंड की जमीन को लेकर कोई फैसला नहीं कर पाई है। ऐसे में नगर निगम के पूर्व नेता प्रतिपक्ष सुभाष तिवारी ने कांग्रेस पर निगम की जमीन हड़पने का आरोप लगाया है। वहीं सभापति प्रमोद दुबे ने इस मामले में जमीन ट्रांसफर के बाद दस्तावेज नहीं मिलने की बात कही है। पंडरी स्थित पुराने बस स्टैंड को भाठागांव में शिफ्ट हुए लगभग दो साल बीत चुके हैं। ऐसे में यहां की 20 एकड़ खाली जमीन को लेकर नगर निगम अब तक कोई फैसला नहीं कर पाई है। नगर निगम के पूर्व नेता प्रतिपक्ष सुभाष तिवारी का कहना है कि निगम में कांग्रेस के कार्यकाल के दौरान जिम्मेदार पद पर रहे महापौर ने वहां की जमीन पर अवैध कब्जा कर रखा था। महापौर एजाज ढेबर वहां नए प्रोजेक्ट लाना छोड़कर उस जमीन को खंडहर में बनाकर रख दिया है। वहीं निगम के सभापति प्रमोद दुबे का कहना है कि पहले ये जमीन सीएसआईडीसी के पास थी, जिसे निगम को ट्रांसफर किया गया है। विधानसभा चुनाव के दौरान आचार संहिता लगने के चलते कुछ दस्तावेज का हस्तांतरण बाकी है, जिसके बाद वहां नए प्रोजेक्ट की शुरुआत की जाएगी। गौरतलब है कि महापौर एजाज ढेबर द्वारा बस स्टैंड की खाली जमीन पर कपड़ा मार्केट फेज टू बनाने के लिए राज्य शासन को प्रस्ताव भेजा था। साथ ही कपड़ा मार्केट से जुड़े एसोसिएशन और संबंधित व्यापारियों के साथ बैठक भी की गई थी, लेकिन दस्तावेज ट्रांसफर नहीं होने के चलते प्रोजेक्ट का काम आगे नहीं बढ़ पाया है।
नगर निगम में कांग्रेस की परिषद थी, उस समय बस स्टैंड का निर्माण कराया गया था और उस समय नगर निगम की बहुत सी ज़मीन को कांग्रेस के ही एक उप महापौर हुआ करते थे, जिन्होंने उस पर अवैध रूप से कब्जा कर लिया और उस ज़मीन को हथिया लिया था। अभी जब बस स्टैंड वहाँ से ट्रांसफ़र हुआ है तो बस स्टैंड भाटागांव के पहले जो नया निर्मित हुआ वो भी भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में निर्मित हुआ है, परंतु उसके बाद की जो व्यवस्था होनी चाहिए, खाली करने के बाद पुराने बस स्टैंड को खंडहर बना दिया गया है। वहाँ पर जो प्रोग्राम आने चाहिए थे, जो प्रोजेक्ट आना चाहिए थे, वो लाने में कांग्रेस असफल रही है।
अभी चूँकि <clears throat> उसमें ज़मीन का विवाद थोड़ा सा था कि ज़मीन का हस्तांतरण होना था। चूँकि वो पूर्व में C S I D C की ज़मीन थी। C S I D C ज़मीन के बाद उसने नगर निगम को ट्रांसफ़र हुआ है तो ट्रांसफ़र के दौरान कुछ ऐसे कागजात बचे हुए थे जो हस्तांतरित नहीं हो पाए थे। वो चुनाव वो चुनाव के कारण आचार संहिता के चलते थोड़ी सी रुकावट है, लेकिन आने वाले दिनों में जैसे ही नगर निगम के में वो ज़मीन हस्तांतरित हो जाएगी तब वहाँ पर कोई निर्णय लिया जाएगा।
ऐसी ही खबरों में अपडेट रहने के लिए जुड़े रहिए Swarmayi Times के साथ। मैं हूं आपके साथ प्रियंका साहू। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।